हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, जितने भी छात्र 2024 में बोर्ड की परीक्षा देने वाले हैं उनके लिए ये वीडियो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। फ्रेंड्स, यहाँ पे आज आप सभी को हिंदी की सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करेंगे, जो हाँ से आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में हंड्रेड परसेंटेज सवाल आता है और जो सवाल कराएंगे यही सवाल आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में सेम टू सेम देखने के लिए मिलेगा। तो इस वीडियो को आप ज़रूर देखिए। इसको देखने के बाद आप बोर्ड के एग्ज़ाम में जो तीन नंबर का ये सवाल आता है, ये आपका तीन नंबर एकदम पक्का हो जाएगा। ठीक है, देखिए आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में मुक्ति दूत लिखने के लिए देता है और उसमें कहता है नायक का चरित्र चित्रण लिखने के लिए। यहाँ पे आप सभी को नायक का चरित्र चित्र बहुत संक्षिप्त में लिखे हैं, बस इसे देख के एक बार अपने कॉपी पे से बस लिख लीजिए। ठीक है, और ये जो मुक्ति दूत होता है वो किस जिले में लिख, किस जिले के छात्रों को पढ़ना है यहाँ पे आप सभी को बताने वाले हैं। जैसे आगरा में रहने वाले जितने भी छात्र हैं, बस्ती जिला हो गया, गाजीपुर जिला और फतेहपुर, बाराबंकी और उन्नाव के जिले के जितने भी छात्र हैं उन सभी को बोर्ड के एग्ज़ाम में जो मुक्ति दूत रहता है उसी का आंसर देना रहता है, जिसमें हर साल बोर्ड के एग्ज़ाम में नायक का चरित्र चित्रण लिखने के लिए आता है। ठीक है, और ये आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में टोटल तीन नंबर का आता है। तो ये आप तीन से चार मिनट का वीडियो देखें और इसमें से आप तीन नंबर अपना बोर्ड के एग्ज़ाम में पक्का कर लें। अब देखिए आप कैसे बोर्ड के एग्ज़ाम में इस प्रश्न को लिखेंगे। पहले सबसे ऊपर तो आप प्रश्नोत्तर संख्या लिखिएगा, जो प्रश्न रहेगा यहाँ पे आप डाल लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे मुक्ति दूत लिख लीजिएगा और नायक का चरित्र चित्र लिखना होगा तो यहाँ पे बगल में लिख लीजिएगा नायक का चरित्र चित्र, और किसका करना है तो महात्मा गांधी का, तो यहाँ पे लिख लीजिएगा महात्मा गांधी कोष्टक में। ठीक है, इस प्रकार से लिखने के बाद देखिए आपको बहुत संक्षिप्त में लिखाए हैं। यदि आप किताब से चल जाएंगे पढ़ने के लिए, चाहे अवतार या चाहे किसी भी श्योर सीरीज से चले जाएंगे पढ़ने के लिए, बहुत बड़ा मिलेगा, लेकिन जितना लिखवाएं सिर्फ इतना ही लिखना है आपको। और यदि लिख के चले आते हैं टोटल तीन नंबर आपका पक्का हो जाएगा। ठीक है, देखिए आपको महात्मा गांधी जी का चरित्र चित्र लिखना है तो महात्मा गांधी जी की जो विशेषताएं हैं उन्हीं को बताना है आपको। देखिए लिखेंगे कैसे, पहले तो ऊपर लिखेंगे कि महात्मा गांधी जी का अवतरण भारत की ही नहीं बल्कि संपूर्ण विश्व की महान घटना है। अपने गरिमामय एवं अलैंगिक चरित्र बल से गांधी जी संपूर्ण विश्व को प्रभावित करके युग पुरुष कहलाए। ठीक है, तो इस प्रकार से उनकी कुछ उनके बारे में आप बता सकते हैं महात्मा गांधी जी के बारे में। और जैसे लिखे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम की कॉपी पे इसी प्रकार से आप लिखिएगा। ठीक है, इस खंडकाव्य के नायक गांधी जी प्रस्तुत खंडकाव्य के आधार पर गांधी जी के चरित्र में निम्नलिखित विशेषताएं हैं। अब उनकी जो विशेषताएं कुछ है उनको आप यहाँ पे लिख लीजिएगा। जैसे दिव्य पुरुष थे, हरिजनों के उद्धारक थे, मातृभक्त थे, महान देशभक्त थे। जो उनकी प्रमुख कुछ विशेषताएं हैं उनको यहाँ पे लिखिएगा। लिखने के बाद इसमें आपको क्या करना है कि दिव्य पुरुष हेडिंग बना के एक दो लाइन लिखना है, हरिजनों के उद्धारक लिख के हेडिंग बनाइएगा, इससे के बारे में एक दो लाइन लिख लीजिए, मातृभक्त बना के इस पे भी एक दो लाइन लिखिए, और महान देशभक्त इसके बारे में आप एक दो लाइन लिख सकते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि कैसे लिखना है, ठीक है। देखिए पहला आप बना लीजिएगा हेडिंग दिव्य पुरुष, यानी दिव्य पुरुष थे तो उसके बारे में देखिए कैसे लिखेंगे। मतलब अब यहाँ पे लिखेंगे महात्मा गांधी महापुरुष पृथ्वी पर अवतार के रूप में प्रकट हुए, जो पृथ्वी के दुखों का हरण करने के लिए आते हैं। इस प्रकार गांधी साधारण पुरुष न होकर दिव्य पुरुष हैं। तो इस प्रकार से दिव्य पुरुष के हेडिंग डालिएगा, उनके बारे में एक दो लाइन लिख दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए अगला हेडिंग बनाएंगे कि हरिजनों के उद्धारक थे। तो अब हरिजनों के जो उद्धारक थे तो इसके बारे में एक दो लाइन लिख दीजिए। कैसे लिखेंगे? महात्मा गांधी ने जीवन प्रयत्न दलितों, पिछड़ों तथा हरिजनों के, ठीक है, गले लगाया। यानी कि जितने भी दलित लोग थे, पिछड़े लोग थे और हरिजन लोग थे, उन्हें अपने गले लगाया। गांधी के जीवन का मुख्य उद्देश्य भी हरिजनों का उद्धार करना था, ठीक है। इस प्रकार से आपको लिखना था। अब देखिए इसके बारे में अब आगे लिखेंगे मातृभक्त, यानी देश से उनका कितना प्यार था, कितने प्यार करते थे उसके बारे में लिखेंगे। मातृभक्त है गांधी जी माँ के प्रति श्रद्धा और भक्ति की भावना रखते थे। गांधी जी ने उदारता, ठीक है, यहाँ पे क्या लिखेंगे, उदारता, परोपकार, दया तथा सत्यता आदि के गुणों को माँ से ही सीखा। इसके बारे में वो मातृभक्त थे। इसके बारे में अपने शब्दों में एक दो लाइन सिर्फ बोर्ड के एग्जाम में लिख दीजिएगा, ठीक है। और जैसे लिखवाएं फ्रेंड्स, इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में स्वच्छ एवं सुंदर राइटिंगों में आप लिखिएगा। इस प्रकार से लिख देते हैं तो आपका नंबर एकदम नहीं कटेगा। और इसे एक बार अपने कॉपी पे जरूर लिखिए, बस एक बार लिख लेंगे ये याद हो जाएगा आपको, बहुत सिंपल होता है ये। अगला बना लेंगे महान देशभक्त थे। तो देशवासियों की दुर्दशा देखकर गांधी का हृदय व्यथित हो जाता है और वे जीवन के अंतिम सांस तक देश की सेवा की। आप सभी को पता है। तो इस प्रकार से आप लिख सकते हैं कि महात्मा गांधी का देश को आज़ाद कराने में कितनी इनकी भूमिका थी, तो इसके बारे में आपको लिखना है। सचमुच महात्मा गांधी स्वयं का सुख वैभव त्याग कर सारा जीवन देश सेवा में अर्पित कर देते हैं। तो इस प्रकार से आपको नायक का चरित्र चित्र लिखने के लिए आता है। इसको सिर्फ अपने रफ कॉपी हो या फेयर कॉपी हो, उस पर आप एक बार सिर्फ लिख दीजिए। लिखने से ही आपको ये प्रश्न जो होता है याद हो जाएगा, ठीक है। और तीन नंबर से तीन नंबर का ये प्रश्न पूछता है, इसे जरूर तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।